बिसमिल्ले रख्मानी रहीम अस्सलाम अलेकूम मैं हूँ रूच और कुक फिदुरूज में आप सभी को खुशामदीद कहती हूँ उमीद है आप सब खेरिया से हूँगे आज हमारे किचन में बने हैं बहुत ही मज़ेदार स्पैकिटी रोल तो रेसिपी की तरफ चलते हैं पлиको अच्छी से अदने है मिस कर लेंगे अच्छे से लसन और रख भी हमने अच्छी से ओईल में पका लिया है है दैलेंगे इसमे दो खाने के चंचंचं डालेंगे टीमाटो कैच्प एक टीजब दालेंगे इसके अनदर आप नि से टीष पून डालेंगे एक चाय का समचा चिली फ्लैक लेंगे मिक्स कर लेंगे अच्छे से मिक्स कर लिया है यह हम डालना भूल गए थे तो जनाब चिली सॉस क्योंकि मुझे चटपटी चीज़े बहुत पसंद है चिली सॉस डालेंगे अगर आप मिर्चे कम खाते हूं या तो कुटी भी मिरच डा हाफ कप री वशिते के घी एंगे अजया एद्थों हट रूणिया याचर्या गे ब्ला के घाचली आधे सब कहलेए रेडी है चनाप, रोल बनाते, यहां मैंने रहे है रोल की एक पट्टी, इसके अंदर डालेंगे स्पैकडि, और इसको रोल करेंगे, मेरी नवर में आपके बैबिमें थोड़ा सब और डालें यह वाला मैठाऊंगी peace थोड़ा सबूम डाल देंगे अपनी दर्ण के लिए और फिर इसको रोल करेंगे साइडे इसकी कवर कर लेंगे ताकि साइडों से बाहर नहीं निकले और फिर इसको रोल करना शुरू करेंगे साइडों को से कवर करते जाएंगे और रोल करते जाएंगे ताकि ये फ्राइ करते टेम बाहर नहीं निकले स्पगेडी मिल्कुल रोल कर लिए हमें देखिए थोड़ा सा इसा छोड़ देंगे और जो अपने आटे की लई तैयार की है वो लगाएंगे हाथों की मदब से फैला लेंगे पन कर देंगे इसको रोल हमारा तैयार है तलेंगे अब इसको हम ओईल हमारा गरम हो चुका है बिल्कुल अधिया से बिल्कुल मीडियम फ्लेम पे इसको हम तलेंगे जाज़ा तेज आँच नहीं रखेंगे तेज आँच पे तलेंगे तो फोरन सही गोल्डन हो जाएगा लेकिन अंदर तक सिकेगा नहीं पगेगा नहीं अंदर तक तो यह तैयार है निकाल लेंगे इसको सर्फ करके दिखाते हैं आपको तो मज़ेदार से स्पैकेटी तैयार हैं बहुत ही मज़ेदार बनते हैं रमजानों में बनाएं अपने अफ़तार का मुझा दोबाला करें बहुत ही लजीज और बहुत ही मज़ेदार बनते हैं तो आए चले मैं आपको एक पीस काट के दिखाते हूं बहुत ही मज़ेदार से खुशबू आ रही है तो देखे जनाब मज़ेदार से स्पैकेटी रोल तैयार है बनाएगा इंशालला आप लोग को ज़रूर पसंद आएंगे पसंद आए तो मैं चैनल को सब्क्राइब करें लाइक करें शेयर करें अपनी बहुत सारी दुआओं में याद रखिएगा मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक लिए आला हाफेज